अगर आपके बाल भी बहुत ज़्यादा पतले हैं, टूटते हैं, झड़ते हैं, आप गंजेपन का शिकार हो रहे हैं, तो आज की वीडियो स्पेशली आपके लिए। हफ्ते में एक बार इसे लगा लीजिए, गंजे सर पर भी बाल उगना स्टार्ट हो जाएंगे। छोटी सी वीडियो है, वीडियो को फुल वॉच कीजिए। गाइस, सबसे पहले आपको एक बाउल लेना है, इसमें ऐड कीजिए अपनी फेवरेट कोई भी मेहंदी। मेहंदी का इस्तेमाल आपको ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ दो से तीन चम्मच मेहंदी के आपको इसमें ऐड करनी है। जैसे जैसे मैं ये पैक आपको बता रही हूँ उसी तरीके से बनाएं और अपने बालों पर अप्लाई कीजिए। अब मैं यूज़ कर रही हूँ एलोवेरा लीफ पाउडर। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, वरना आप एलोवेरा का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा एक से दो चम्मच रोज़ वाटर ऐड किया है और एक पाउच मैंने यहाँ पर कॉफ़ी का ऐड किया है, तकरीबन दो से तीन चम्मच कॉफ़ी के हैं। और फिर आपको इसमें ऐड करना है जी प्लेन पानी। आपको प्लेन पीने वाला फ़िल्टर पानी इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड करना है और इसका गाढ़ा थिक पेस्ट बनाकर रख लेना है। आप इसे पाँच से दस मिनट रहने दीजिए ऐसे ही। उससे पहले आप अपने हेयर वॉश कर लीजिए। हेयर वॉश करने के बाद आप इसे अपने बालों पर अप्लाई कीजिए। ऐसा नहीं है कि आपको इसे ओवरनाइट रखना है, पूरी रात रहने दें, एक से दो घंटा रहने दें। इंस्टेंट बनाएं और इंस्टेंट ही अपने बालों पर अप्लाई कीजिए और आपको इंस्टेंट ही इस पैक को लगाने के बाद रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। महीने में आपको चार से पाँच बार इसे लगाना है। आप एक बार इसे लगा के देखिए, आपके बालों की जितनी भी प्रॉब्लम है, बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, कंघी करते टाइम, हेयर वॉश करते टाइम आप परेशान हो चुके हैं, तो आप एक बार इस पैक को बनाकर अपने बालों पर लगा के देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। हर उम्र में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आप लड़के हैं या फिर लड़कियां, सभी इसे बेफिक्र होकर लगा सकते हैं। जिनको भी अपने बालों की Hair Growth को ट्रिपल करना है, balon ko Lamba करना है, बालों की ग्रोथ को अच्छा करना है। इस पैक को लगाने के बाद आधा से एक घंटा रहने दीजिए, फिर नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। वॉश करने के बाद आपको ऐसे ही इसे नहीं छोड़ना है, तो फिर क्या करना है आगे वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हेयर वॉश करने के बाद जब आप नॉर्मल पानी से हेयर वॉश कर लें, वॉश करते टाइम आपको ना ही पानी ज़्यादा ठंडा रखना है और ना ही ज़्यादा गर्म, नॉर्मल पानी से बालों को वॉश कीजिए। अब हम एक तैयार करेंगे हेयर ऑयल, जो कि आपके बालों पर रामबाण करेगा, रामबाण का काम करेगा, आपके बालों को जड़ से मजबूत करेगा। आप मार्केट वाला कोई भी ऑयल यूज़ करते हैं ना, उसका आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट नहीं मिलता है। होममेड हेयर ऑयल बनाकर एक बार घर पर देखिए, आपको कितना अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मैंने यहाँ पर लिया है एक कलौं, एक चम्मच कलौंजी सीड्स, जिसे हम काला तिल भी बोलते हैं। दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पर ऐड की है सरसों के दाने, मस्टर्ड सीड्स। मार्केट में बहुत ही आसानी से आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी।
गाइस, आप इसे ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। वैसे मैं इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप इसे वहाँ से भी ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो से तीन चम्मच मस्टर्ड सीड्स ऐड किए हैं, सरसों के दाने। अब मैं इसमें ऐड करूँगी फ्रेश कड़ी लीव्स। अगर आपके पास फ्रेश कड़ी लीव्स नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप कड़ी लीव्स का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अगर फ्रेश है तो फ्रेश ही ऐड कीजिए। मैंने दस से बारह पत्ते इसमें ऐड किए हैं। अब मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एलोवेरा का पाउडर। जैसे कि मैंने आपके साथ शेयर किया, अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा है तो आप छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर कर वॉश करने के बाद इसमें ऐड कर दीजिए, वरना आप एलोवेरा लीफ पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब आपको लेना है अपना फेवरेट कोई भी हेयर ऑयल, आप जो भी अपने बालों पर लगाना पसंद करते हैं। मैं मोस्टली कोकोनट ऑयल या फिर मस्टर्ड ऑयल ही अपने बालों पर लगाना पसंद करती हूँ hair oiling के लिए। अब मैंने यहाँ पर ऐड किया है मस्टर्ड ऑयल, इसको अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। गाइस, अगर आपके हेयर फॉल के साथ साथ वाइट हेयर्स की भी प्रॉब्लम है तो आप इसमें एक से दो चम्मच मेहंदी के ज़रूर ऐड कर लीजिए। मेहंदी आपके प्री मैच्योर ग्रे हेयर्स को कवर करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगी। अगर आपके वाइट हेयर्स की प्रॉब्लम नहीं है तो आप मेहंदी को स्किप कर दीजिए। मेहंदी को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। अब आपको जाना है अपनी किचन में, हल्की आंच पर आपको सिर्फ और सिर्फ एक से दो मिनट ही इसे पकाना है, ताकि जो हमने सारी चीज़ें जो जो इसमें ऐड की हैं वो सारी चीज़ें गर्म होकर अपनी गुडनेस इस ऑयल के अंदर छोड़ दें। पकने के बाद जब ये ठंडा हो जाए तो आपको इसे कांच की बोतल में स्टोर कर कर रख लेना है। आप चाहें तो एक महीने के लिए इसे बनाकर स्टोर कर लीजिए। जो जो चीज़ें मैंने ऐड की हैं उसकी क्वांटिटी बढ़ा दीजिए। चाहे तो दो मंथ के लिए आप इसे आराम से फ्रिज में या फिर रूम टेम्परेचर में स्टोर कर कर रख सकते हैं। इस ऑयल को बनाने के बाद अब मैं इसे आपके साथ शेयर करूंगी कि आपको इसे अपने बालों पर लगाना कैसे है। मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ, आप देखिए कितना प्यारा इसका कलर भी आया है। जो हमने इसमें मेहंदी ऐड की थी उसका रंग उसने छोड़ दिया है। ये आपके सफ़ेद बालों को बहुत ही आसानी से कवर कर देगा। गाइस, हमने पहले लगाया था हेयर पैक। हेयर पैक करने के बाद मैंने हेयर वॉश कर ली है नॉर्मल पानी से। अब मैं आपको ये इस ऑयल से अपने बालों पर ऑयलिंग करके दिखाऊंगी। सबसे पहले आपको हेयर्स की रूट्स पर इस ऑयल को लगाना है। साथ ही मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस वीडियो में कि अगर आप कोई भी hair oiling अपने फेवरेट ऑयल से hair oiling करते हैं, उसके बाद आपको एक काम करना है जिससे कि आपने जितनी भी hair oiling की है उसकी हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको मिल जाए। आप क्या करते हैं, हेयर ऑयल कर कर बालों को ऐसे ही छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं करना है। क्या करना है आगे वीडियो में देखिए। गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। आप जहां भी सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम, वहां पर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ।
आप कहाँ से इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं नीचे कमेंट कर कर जरूर शेयर कीजिएगा। मैं जब भी आपके कमेंट रीड करती हूँ मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। मैं आपके सारे के सारे कमेंट रीड ज़रूर करती हूँ, बट कुछ का रिप्लाई नहीं दे पाती, कुछ कमेंट्स का रिप्लाई मैं ज़रूर आपको देती हूँ। इसको लगाने के बाद आपको हेयर बन बना लेना है। पहले बालों की जड़ों पर अच्छी तरह से लगाएं, फिर बालों की लेंथ पर, पूरे बालों पर अच्छी तरह से हैवी ऑयलिंग कीजिए। गाइज, आपके बालों की जितनी भी प्रॉब्लम है, कम उम्र में बाल सफ़ेद हो रहे हैं, झड़ रहे हैं, बहुत ही पतले बाल हैं, पत-, Hair Growth को आप बढ़ाना चाहते हैं, मैंने जो दो स्टेप्स आपको बताए हैं, पहले हेयर मास्क और फिर हेयर ऑयल, इसको महीने में चार से पाँच बार बनाकर अपने बालों पर लगा लीजिए। आप देखेंगे कि ये आपके बालों पर मेडिसिन की तरह काम करेगा। आपके बालों की 90% प्रॉब्लम इसको लगाने से दूर होने वाली है। पहले आप वन मंथ तक इसे यूज़ करके देखिए चार से पाँच बार, फिर आप धीरे-धीरे मंथ में दो बार इसे अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए। बहुत ही अच्छा और औसम आपको रिजल्ट मिलेगा। मैंने इसको लगा लिया है, हेयर बन बना लेंगे। अब आपको क्या करना है जी, आपको ऐसे ही अपने बालों को नहीं छोड़ना है, आपको पहननी है शावर कैप। शावर कैप पहन लीजिए ताकि हमने जो ऑयलिंग की है इसकी हीट आपकी हेयर्स की रूट्स तक जाए और आपको सारी की सारी गुडनेस इस ऑयल की आपकी हेयर्स की रूट्स को मिले और आपके बाल जो हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, वो वहीं पर स्टॉप हो जाएं। जो चाहते हैं कि आपके बालों में शाइन आए वो भी इस पैक को ज़रूर लगाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.